Hi friends, welcome back to another quick tutorial. This is Ali Khan and you are watching Multicare. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको JavaScript का split method के बारे में बताऊंगा। Split method स्ट्रिंग्स के ऊपर अप्लाई होता है। तो इसका डेफिनेशन अगर देखें तो split splits a string into an array of sub strings and return the array. तो इसका मतलब ये है कि किसी भी स्ट्रिंग को हम छोटे छोटे सब स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी कि स्प्लिट कर सकते हैं, तोड़ सकते हैं। ठीक है, तो अगर इसका एग्जाम्पल देखें किस टाइप से होगा ये, तो यहाँ पे देख सकते हैं एग्जाम्पल में सपोज़ यहाँ पे एक हमारे पास स्ट्रिंग है दिस इज़ माई कार, और split method लगाने के बाद ये हमें इस तरह का आउटपुट देगा दिस इज़ माई कार, यानी कि ये हमारा अलग सेपरेट हो गया, ये भी अलग हो गया, ये भी अलग हो गया, ये भी अलग हो गया। हम इसे सेपरेटली एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम एस टी आर को अगर हम एक्सेस करेंगे, अगर इसे आउटपुट करते हैं कहीं पे, तो हमें ये पूरा स्ट्रिंग देगा, लेकिन split method करने के बाद वो हमें एक एरे में रिटर्न करेगा, जो कि यहाँ पे एक दो तीन चार, इसके अंदर चार वैल्यू से सेपरेटली इसमें स्टोर होंगे। ओके, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं अपने टेम्प कोड्स पे आ गया। यहाँ पे आके हम अपना फाइल बना लेते हैं आज का। सीएमडी खोलने के बाद यहाँ पे हम सिंपल लिखेंगे कॉपी कॉन और यहाँ पे split split method करते हैं और डॉट एच टी एम एल, इसके अंदर कुछ भी लिखते हैं, कंट्रोल जेड करके सेव करते हैं और हमारे पास यहाँ पे एक फ़ाइल आ चुका होगा, देख सकते हैं। अब यहाँ पे राइट क्लिक करके हम इसे खोल लेते हैं विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर। ये हमारे दूसरे स्क्रीन पे खुल चुका है, तो मैं इसे इस पे ले आता हूँ। अब यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमारा आ गया है। तो एक सिंपल सा सेपरेट हम इसमें बनाते हैं। तो एक सिंपल सा स्ट्रक्चर हमने बना लिया। थोड़ा सा इसे जूम कर देते हैं जिससे कि आपको दिखाई दे बढ़िया से। तो सबसे पहले हम रेडी करते हैं हमारा फॉर्मेट, जिससे कि हमें आसानी से सारी चीज़ें नज़र आए जो भी हम काम करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक आउटपुट का हम बनाते हैं एक जगह, इसे हम एक आईडी दे देते हैं। आईडी क्या होगा, आईडी होगा आउटपुट। ठीक है, जो भी रिजल्ट आएगा हम इसी पे आउटपुट देंगे। ठीक है, अब क्या होगा, अब हमें एक यहाँ पे एक बटन भी देना होगा, जिससे कि जब भी हम कोई काम करें तो बटन पे क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे आउटपुट आए। ओके, यहाँ पे एक एच आर नाम से एक हम टैग खोल देते हैं, ये हमें लाइन देता है, हॉरिजॉन्टल लाइन। अब यहाँ पे हम एक बना लेते हैं बटन को, बटन में दे देते हैं गेट रिजल्ट। ओके, अब हम इसे एक यहाँ पे ऑन क्लिक फंक्शन लगा देते हैं। फंक्शन क्या होगा हमारा, गेट रिजल्ट। ठीक है, अब आपको कहानी थोड़ी थोड़ी समझ में आ चुकी होगी। मैं इसे दिखाता हूँ, डबल क्लिक करके ओपन करता हूँ इसे। तो देख सकते हैं हमारा रिजल्ट यहाँ पे आएगा। गेट रिजल्ट करेंगे तो हमें यहाँ पे शो करेगा। ओके, तो अब क्या करना है, यहाँ पे हमें सिंपल सा एक हमें JavaScript खोलना है। अगर आप ये सब देख चुके हैं, ये सब आपको पता है, तो आप वीडियो को फॉरवर्ड करके या फिर थोड़ा सा स्किप करके आप देख सकते हैं। यहाँ पे स्क्रिप्ट लगाता हूँ मैं। स्क्रिप्ट के अंदर यहाँ पे हम एक फंक्शन बनाएंगे। फंक्शन का नाम हम दे देते हैं, क्या लिखना है, गेट रिजल्ट के नाम से। गेट रिजल्ट हमने क्यों दिया, क्योंकि हमने यहाँ पे ऑन क्लिक पे गेट रिजल्ट को हमने दिखा है। ठीक है, तो इसलिए गेट रिजल्ट को हम यहाँ पे बनाएंगे। यहाँ पे सिंपल सा चेक कर लेते हैं अलर्ट लगा के कि हमारा फंक्शन काम कर रहा है या नहीं कर रहा। हेलो ब्रो सेव करते हैं। यहाँ पे हम आते हैं, सिंपल रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पे क्लिक करते हैं। तो देख सकते हैं जैसे हमने इस पर क्लिक किया, हेलो ब्रो हमारा काम कर रहा है, यानी कि बटन का क्लिक हमें फंक्शन तक पहुंचा दे रहा है। तो हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, इसे कमेंट कर देते हैं। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, सिंपल सा एक हमें टेक्स्ट लेना है। ठीक है, तो वेरिएबल बनाते हैं और सिंपल इसे हम रखते हैं एस टी आर नाम से और इसे हम एक स्ट्रिंग दे देते हैं, दिस इज़ माई कार. ठीक है, ये हमारा एक स्ट्रिंग हो गया। अब अगर हम इसे यहाँ पे पहुँचाना चाहते हैं आउटपुट में, तो क्या करना होगा, document dot get element by I D, get element by I D, I D क्या है हमारा, डेमो, डेमो नहीं आउटपुट है, dot inner H T M L equal to, यहाँ पे सिंपल हम एस टी आर को दे देते हैं। अब क्या होगा, एस टी आर में क्या हमारा दिस इज़ माई कार है, और यहाँ पे हम कह रहे हैं कि एस टी आर को इसके अंदर भेज दो, इसके अंदर यानी कि यहाँ पे, ठीक है, लाइन के ऊपर। तो जब भी हम क्लिक करेंगे अभी तो इसके ऊपर हमारा ये दिस इज़ माई कार लिखा हुआ आ जाएगा। इसे रिफ्रेश करते हैं, गेट रिजल्ट करते हैं, देख सकते हैं दिस इज़ माई कार यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है। अब यहाँ पे हम लगाते हैं split method. Split method लगाने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे एक और वेरिएबल बनाएंगे हम और इसे हम लिख देते हैं ए आर आर, यानी कि ये एरे है, इस टाइप से हम देते हैं। अब यहाँ पे इक्वल का साइन देते हैं और यहाँ पे S T R dot split लगाएंगे। ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पे स्प्लिट है और स्प्लिट में हमें ये बताना होता है कि हमें किस तरह से चीज़ों को यानी कि स्ट्रिंग को सेपरेट करना है। तो सेपरेट करने के लिए क्या है कि अगर जैसे देख सकते हैं यहाँ पे दिस इज़ माई कार, इसके बीच में हमारा क्या है, यहाँ पे सिंपल सा एक स्पेस दिया हुआ है, ठीक है। तो हम चाहते हैं कि ये स्प्लिट जो करे हमारा तो वो सेपरेट करे स्पेस से, जहाँ जहाँ स्पेस हो तो वहाँ से इस चीज़ को, इस स्ट्रिंग को स्प्लिट कर दे, तोड़ दे, ठीक है। तो यहाँ पे हमें देना पड़ेगा इसकी स्प्लिट कैसे हो रहा है, तो यहाँ पे सिंपल हम इसे करेंगे एक स्पेस, स्पेस देने के बाद हम इसे सिंपल कर देते हैं सेमीकोलन से बंद और इसे करते हैं सेव। अब यहाँ पे क्या होगा, इसे हम इसे नीचे ले आते हैं, नीचे ले आए। नीचे लाने के बाद अब यहाँ पे क्या करना है, हमें इनर एच टी एम एल में हमें एस टी आर को नहीं देना है, हमें ए आर आर को देना है। Okay, A R R, control S करके सेव करते हैं और चलते हैं हम अपने पेज पे। और अगर इसे रिफ़्रेश करें और यहाँ पे गेट रिजल्ट पे क्लिक करें तो देख सकते हैं दिस इज़ माई कार, यानी कि ये पूरा हमारा जो है जितने भी इसके अंदर स्ट्रिंग हैं वो सभी सेपरेट होके ये सभी दिख रहे हैं। देख सकते हैं कॉमा आ गया इसके अंदर, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि ए आर आर का पहला हमारा जो इंडेक्स है वो आ जाए, पहला वैल्यू, तो यहाँ पे हम करेंगे ज़ीरो, कंट्रोल एस करके सेव करते हैं और इसे करते हैं रिफ़्रेश। अब करेंगे गेट रिजल्ट, तो देख सकते हैं हमारा सिर्फ यहाँ पे दिस आया, ठीक है। ये एरे के फॉर्म में हमारा ये कन्वर्ट हो गया है। देख सकते हैं पहले यहाँ पे क्या आ रहा था, अगर एस टी आर को अगर हम आउटपुट देते हैं तो यहाँ पे क्या आता है कि पूरा ये स्ट्रिंग हमारा प्रिंट हो जाता है। लेकिन अगर हम ए आर आर में करते हैं और इसे ज़ीरो करते हैं तो हमारा पहला आ रहा है, यानी कि दिस, ठीक है। क्योंकि इंडेक्सिंग हमारा ज़ीरो से शुरू होता है तो zero one two three, third number पे कार है, तो अगर हम यहाँ पे थर्ड करते हैं तो हमें कार वहाँ पे आउटपुट में दिखाई देगा। रिफ्रेश करते हैं और इसे करते हैं गेट रिजल्ट, देख सकते हैं यहाँ पे हमारा कार लिख गया। ओके, अगर इसी चीज़ को अगर हम स्ट्रिंग वाले एस टी आर को अगर हम लेते हैं यहाँ पे और इसे हम कुछ नंबर दे देते हैं एस टी आर, अगर हम इसे तीसरे नंबर का अगर देते हैं तो ये हमारे पास सिर्फ एक लेटर आएगा zero one zero one two three, यानी कि एस आएगा हमारे पास। अब देख लेना, कंट्रोल एस करके सेव करते हैं और यहाँ पे आकर रिफ्रेश करते हैं, गेट रिजल्ट करते हैं, देख सकते हैं एस आया। एस क्यों आया? क्योंकि ये हमारा स्ट्रिंग है, वेरिएबल टाइप स्ट्रिंग है, तो हमें ये स्ट्रिंग यानी कि एक एक लेटर को, एक एक कैरेक्टर को काउंट करके हमें दे रहा है। देख सकते हैं यहाँ पे थ्री आया। अगर इसका लेंथ भी अगर हम देखें, लेंथ देखने के लिए S T R dot L E N G T H length करते हैं तो इसका देखना कितना आएगा, zero one two three four five six seven eight nine, यानी कि टेन के ऊपर आएगा। कंट्रोल एस करके सेव करते हैं, रिफ्रेश करते हैं और यहाँ गेट रिजल्ट करते हैं, देख सकते हैं फोर्टीन आ रहा है। ओके, क्योंकि इसके अंदर ज़्यादा है। अब यहाँ पे अगर हम इसे ए आर आर को लेते हैं और उसकी अगर हम लेंथ देखना चाहें ए आर आर, तो देखना क्या होगा। यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं और करते हैं गेट रिजल्ट। देख सकते हैं फोर आया। फोर क्यों आया? क्योंकि यहाँ पे एक वर्ड को ये काउंट कर रहा है। देख सकते हैं वन टू थ्री फोर, क्योंकि ये सबको स्प्लिट कर चुका है। और स्प्लिट किस मेथड से किया? स्प्लिट करने का इसका मेथड था कि यहाँ पे स्पेस आएगा बीच में, उसे स्प्लिट करना है। ओके, अगर यहाँ पे स्पेस की जगह अगर कुछ और दे देते हैं हम, जैसे माइनस है, ठीक है, माइनस का साइन है, माइनस का साइन है, अगर हम इसे कंट्रोल एस करके सेव करते हैं और यहाँ पे ए आर आर को हम प्रिंट करना चाहें तब देखना क्या आएगा हमारा। देख सकते हैं दिस इज़ माई कार, ये पूरा हमारा वैसे कि वैसे आ गया, क्योंकि ये हमारा काम नहीं कर रहा। देख सकते हैं स्प्लिट तो हुआ ही नहीं कुछ। क्यों नहीं किया? क्योंकि हमारा सेपरेटर यहाँ पे दिखाई नहीं दिया, इसके बीच में कहीं स्पेस है ही नहीं, इसीलिए किसी को भी स्प्लिट ये नहीं किया, इसलिए सेम टू सेम हमारा यहाँ पे आउटपुट आ गया। अब अगर हम यहाँ पे दे देते हैं कि नहीं हमें इसके बेस पे सेपरेट करना है, यानी कि अगर बीच में कहीं भी अगर हाइफन लगा है तो उसे हमें सेपरेट कर देना है, यानी कि उसे यहाँ से अलग कर देना है, इसे अलग कर देना है, अलग अलग इसे बना देना है। ठीक है, अब इसे करते हैं कंट्रोल एस करके सेव, और दोबारा से यहाँ पे आके अगर हम इसे रिफ़्रेश करें, अब देखना क्या होगा। यहाँ पे देख सकते हैं फिर से ये कॉमा लगा हुआ आ गया। कॉमा लगा हुआ क्यों आया? क्योंकि ये अलग अलग सेपरेट सेपरेट हमारा बन चुका है। अब फिर से अगर हम यहाँ पे क्या हो गया, फिर से अगर हम यहाँ पे आके दो नंबर दो नंबर का अगर देखना चाहें तो दो नंबर का कौन सा होगा, जीरो वन टू, यानी कि माई, माई आएगा यहाँ पे। रिफ्रेश करते हैं, गेट रिजल्ट करते हैं, माई आ गया। तो देख सकते हैं इसका यूज़ आप कहाँ कहाँ कर सकते हैं, बहुत ही यूज़फुल टेक्निक है ये split method. इसे आने वाले प्रोजेक्ट में हम देखेंगे कि कैसे इसे हम यूज़ करते हैं, और बहुत सारे हैं इसमें जो कि स्ट्रिंग पे अप्लाई होते हैं मेथड, वो सभी चीज़ों के बारे में मैं एक एक करके आने वाले वीडियो में बताता जाऊंगा। तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.